Hello, welcome again to the Prince Civil Services YouTube channel. और सबसे पहले I am really sorry guys, हमारे जो वीडियोस का सेशन चल रहा था उसमें कुछ थोड़ा डिले आया है, बट हम आगे से इन वीडियोस को कंटिन्यूसली रखेंगे। तो इस वीक जो हमारा वीक थर्ड था, इसमें हम क्या रहे, ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर से लेके थर्टीएथ अक्टूबर तक की जितनी भी न्यूज है हम वो इस वीक में, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। बट मैं एक और सॉल्यूशन आप लोगों को देता हूं। हम क्या करेंगे, हम अपने वीक में जो डेज हैं उनके डेज को क्या करेंगे, हम आगे बढ़ाते रहेंगे, और ताकि जो हमारा जो गैप अभी जो मेंटेन हुआ है दिवाली की छुट्टियों की वजह से और बाकी सब प्रॉब्लम्स की वजह से, वो हम जो गैप है वो मेंटेन कर पाएंगे आगे। सो, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए, my name is Aman Kumar Atkan और मैं जैसे कि साइंस टेक की वीडियोस आपके लिए लेके आ रहा हूं। तो लेट्स स्टार्ट विद दिस। ठीक है, जो हमारी फर्स्ट न्यूज है, ठीक है, फर्स्ट न्यूज है वो है ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स के रिगार्डिंग। ठीक है, सो क्या होता है ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स? जो भी ये है, it is a study and application of light emitting and light detecting devices. जितने भी डिवाइसेस, चाहे आप क्या करो एलईडी की बात कर लो या फिर लाइट डिटेक्ट करने वाले हो, ठीक है, इन सब की स्टडी को हम क्या करेंगे, कहेंगे ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स। ठीक है, और ये क्या है, ये फोटो इलेक्ट्रॉनिक्स की क्या है, एक सब ब्रांचेस है, और photo electronics are basically the physical science of the light. ठीक है, आपने लेजर लाइट्स देखी होंगी, आपने ऑप्टिकल फाइबर्स देखी होंगी, एलईडी ट्रैफिक लाइट्स देखी होंगी, फोटो डायोड्स देखे होंगे, ऐसे डायोड जो क्या करते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं एनर्जी को, फोटो सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में। आपने वो सब डिवाइसेस देखे होंगे। ये सब किसका पार्ट है, this is known as the opto electronics. अब ये रिलेटेड कैसे है, न्यूज में है, तो रिलेटेड इसलिए है जो हमारी लास्ट नाम से है laboratory of advance synthetic and characteristics, जो कि गुजरात में है, वहां की यूनिवर्सिटी ने क्या किया है, एक ऐसी खोज की है जिसकी वजह से क्या कर सकते हो आप, ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स का यूज करके और आप अलग-अलग मटेरियल्स में इनका यूज करके इनका आगे यूज कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल किसमें, टॉर्च लाइट में यूज कर सकते हो, सोलर पैनल्स में आप यूज कर सकते हो, जहां पे आप सोलर पैनल्स में बेसिकली आप क्या है, सोलर सेल का यूज करते हो, बट नहीं, आप सोलर पैनल्स में जहां पे सिलिका का मटेरियल यूज कर रहे हो उनकी जगह आप कैसे यूज करोगे, आप लाइट डिटेक्टिंग डिवाइसेस का यूज करोगे, जो किसकी फॉर्म में होंगे, एलईडी की फॉर्म्स में। ठीक है, अब एक डिफरेंस है, what is the difference between opto electronics and electro optronics? जहां तक हमने पढ़ा opto electronics basically is nothing, it is a study of application of light emitting and light detecting devices, but electro optics is basically is a wider branch of physics जो किसके साथ डील करती है, इलेक्ट्रिक फील्ड एंड लाइट के में करती है। ठीक है, सो गाइस प्लीज ध्यान रखना है कि opto electronics is a different thing and electro optics is a different thing. ठीक है, सो ये था ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में, ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं थी, बट बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि क्या है, that's why this is news. Second जो न्यूज है वो है ऑपरेशन चक्रा के रिगार्डिंग। ठीक है, सीबीआई ने क्या किया है, सीबीआई ने एक लॉन्च किया है इंट्रान इंटरनेशनली, बहुत सारी कंट्रीज के साथ मिलके, ठीक है, जो साइबर फ्रॉड के लिए करेगा। साइबर फ्रॉड कौन से वाले? साइबर फ्रॉड वो वाले जो किसको इंक्लूड करेंगे? फाइनेंशियल फ्रॉड्स को, ठीक है, जितने भी फाइनेंशियल फ्रॉड्स होंगे उनको इंक्लूड करेगा। और सीबीआई ने किसके साथ मिलकर काम किया है? सीबीआई ने जो लॉन्च किया है ये प्रोग्राम चक्रा 2 के नाम से, ठीक है, this is basically with the help of Microsoft and Amazon, और इसमें कुछ दूसरी कंपनीज भी होंगी, लाइक दूसरी कंट्रीज भी होंगी, लाइक सीबीआई जो हमारे इंडिया की है, एफबीआई, देन इंटरपोल, और इसके अलावा यूके की एंड सिंगापुर एंड जर्मनी, ये कंट्रीज, पाँच कंट्रीज हैं बेसिकली, यूएसए, इंटर, यूएसए, इंडिया की CBI and then, uh, UK, Singapore and Germany, but Interpol international police वो भी सब इसका पार्ट होंगे। This is the mission by Chakra. तो ये, uh, प्रीलिम्स के रिगार्डिंग थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। Now next move to the our next, ये हमारी एक डिजीज के बारे में है, ठीक है, that disease name with the infantile hypophosphatasia, that is known as HPP। ये कुछ नहीं है, it is basically a disease जिसमें क्या होता है आपकी बोन्स में नहीं, आपकी बोन्स में नहीं, but mostly it is seen in the childrens, ठीक है, जिनकी एज क्या होती है सिक्स, एज, सिक्स, छह साल से लेके तीन, सॉरी छह महीने से लेके जो तीन साल के, थ्री इयर्स के बच्चे होते हैं, मोस्टली उनके बीच में देखी जाती बीमारी। और इसमें क्या होता है, जो आपकी बोन और टीथ होते हैं उनमें जो डेंसिटी है किसकी, कैल्शियम की, उसकी वजह से क्या हो जाती है, बोन्स डीमिनरलाइज हो जाती है, ठीक है, डीमिनरलाइज हो जाती है, मिनरल्स की कमी आ जाती है। और इसके लिए जो बेसिक है, देखो ऐसा होता है, ठीक है, आपकी बोन्स क्या हो जाएँगी, सॉफ्ट हो जाएँगे, और बहुत सॉफ्ट होने से फ्रैक्चर के जो चांसेस होंगे वो ज्यादा बढ़ जाएँगे, और साथ के साथ आपका जो हेड है वो क्या हो जाए, चपटा, चपटे जैसा दिखने लग जाएगा, और आपके दांत भी टूट के गिरने लग जाएंगे due to the demineralisation of your bones and teeth. साथ के साथ इसके लिए मेन रीजन क्या है इस बीमारी के लिए, जो एचपीपी है, जो ये बीमारी है इन्फेंटाइल हाइपोफॉस्फेटेशिया, इसके लिए मेन रीजन कौन सा है, इसके लिए एक जीन जिम्मेदार है एंड उसका जीन का नाम है A L P L G N, ठीक है। अब अगर हम इनके सिम्टम्स की बात करें तो basically the symptoms are not visible during the birth of the child, जब बच्चे का जन्म होता है उस टाइम पे ये नहीं दिखाई देता है, बट जब जैसे जैसे बच्चा छह महीने के एज पे आता है तो आपको वे कॉम्प्लिकेशंस दिखाई देने लग जाती है। जैसे क्या होगा कि आपको लगेगा कि, अ, बोन्स क्या होंगी, फ्यूज एक दूसरे में होने लगी है, फ्यूज होने लगी है, सर चपटा हो जाएगा, बोन्स थिक हो जाएँगी और ऐसे पैर मुड़े हुए होने लग जाएँगे, ठीक है। और अब इस बीमारी के इलाज की बात हम करेंगे तो बेसिकली तो इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है, there will be no cure of this disease of HPP, and the gene which is responsible for this, uh, HPP disease is the ALPL gene, ठीक है। So now move, move to the next news. ये मिसाइल सिस्टम के बारे में guys, and this is basically The Patriot air defence missile system, ये कहां का है? इसको हम एम आई एम 104 भी बोलते हैं। द फुल फॉर्म की हम बात करेंगे that is phased array tracking radar and intercept on targets, ठीक है। ये बेसिकली कहां का है? ये यूएसए का है और ऐसा दिखता है, ठीक है, यूएसए का है, ऐसा दिखता है। और क्या है, जब भी इजराइल का जो इश्यू हुआ था उसके टाइम पे जब क्या हुआ था, यूएसए वालों ने इसको किसके हेल्प के लिए भेजा था? इजराइल की हेल्प के लिए। तो अगर हम इसके फीचर्स की बात करें तो surface to air missile defence system है, ठीक है। और किन के लिए वो कर देता है? It can also tactic the ballistic missile, cruise missile and advance aircraft को। जहां पे अगर हम आयरन डोम की बात करें तो आयरन डोम क्या करता है? बेसिकली आयरन डोम जो छोटे मोर्टार्स होते हैं, छोटी मिसाइल्स होती हैं शॉर्ट रेंज की, उनको क्या कर पाता है? डिटेक्ट कर लेता है और उनको हवा की हवा में मार गिराता है। बट अगर हम पैट्रियट मिसाइल की बात करें देन वो क्या कर सकती है? वो बैलिस्टिक मिसाइल को और क्रूज मिसाइल को और जो नीचे जो स्मॉल एयरक्राफ्ट है जो उड़ रहे हैं लड़ाके विमान, उनको क्या कर पाता है? उनको मार के गिरा सकता है, ठीक है। अब इनके यूज की बात करें तो सबसे पहले इसका जब यूज किया गया था वो 1991 का जो गल्फ वॉर हुआ था उसमें भी यूज हुआ था, और जो इरा, जो इराक वॉर हुआ था 2003 में, ठीक है, जो इन्वेजन किया था इराक ने गद्दाफी के अगेंस्ट में, तो उसमें भी क्या था 2003 में यूज किया था इनका। अब कौन सी कौन सी कंट्रीज ऐसी हैं जो इसको रख रही हैं, तो उन कंट्रीज में जैसे Germany, Greece, Israel, Japan, Kuwait, the Netherland, Saudi Arabia, South Korea, Poland, Sweden, Qatar, UNE, UAE, sorry UAE, Romania, Spain and Taiwan. ये कुछ हैं गाइस, आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। If you want to take the screenshot then you can take the screenshot. ये क्या है? ये कुछ कंट्रीज हैं जो किसका यूज करती हैं? Patriot air defence missile system का। And this is the missile system of USA. ये यूएसए का क्या है? मिसाइल सिस्टम है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट मूव पे मूव करते हैं, न्यूज पे। ये, ये गाइस थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा और ये कमाल की न्यूज है, ठीक है। जहां पे हम जीन एडिटिंग के लिए टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं जिसका नाम क्या है? CRISPR Cas nine. GNA editing करते हैं किसमें? डीएनए में जब हम करते हैं तो किसका यूज करते हैं? क्रिस्पर कैस नाइन का। अभी हमने क्या किया है, हमने एक एडवांस चीज लिया, हम डीएनए को छोड़ के क्या कर रहे हैं, डीएनए को छोड़ के हम क्या करेंगे, आरएनए में एडिटिंग करेंगे, ठीक है, आरएनए में जीन एडिटिंग करेंगे और उस मेथड को क्या कहलाएंगे, that method is known as danger, ठीक है। और ये डेंजर की फुल फॉर्म है। पहले हम क्रिस्पर कैस नाइन में क्या कर रहे हैं, डीएनए में एडिटिंग कर रहे हैं, जीन एडिटिंग, बट डेंजर में हम क्या करेंगे, आरएनए में करेंगे। अब इसका फायदा क्या है? इसके फायदे ये है कि जब हम आरएनए से एडिटिंग करते हैं, जीनोम एडिटिंग या जीन एडिटिंग करते हैं, सॉरी इससे क्रिस्पर कैस नाइन से, तो दो प्रॉब्लम्स आती है। पहले तो प्रॉब्लम है फोनोटाइपिक की, ठीक है, और कुछ अनएक्सपेक्टेड क्या हो जाती है, प्रॉब्लम्स आ जाती हैं किसमें, जीन एडिटिंग के टाइम पे। और दूसरा क्या है, जो क्रिस्पर कैस नाइन की जो टेक्नोलॉजी है वो बेसिकली जीनोमिक, जो बेसिक जीनोमिक डाटा है उसके ऊपर डिपेंड करती है, और जिसमें क्या है, रेफरेंस जीनोम्स है। और रेफरेंस जीनोम जब आप बारी बार यूज करोगे तो कहीं ना कहीं आपको क्या है, आपको एडिटिंग में प्रॉब्लम आ ही जाती है। बट जब आप डेंजर का यूज करके क्या करोगे, आरएनए में एडिटिंग करोगे, तो ये जो दो प्रॉब्लम्स फेस कर रहे थे हम किसमें, क्रिस्पर, क्रिस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी में, डीएनए के एडिटिंग में, ये सारी क्या होंगी, ओवरकम हो जाएँगे। ठीक है, तो बेसिकली क्या है, जो डेंजर एनालिसिस है वो एक नया सॉफ्टवेयर टूल है जो क्या है, जीन एडिटिंग करता है किसमें, आरएनए, ठीक है, आरएनए में करता है। ठीक है, बेसिकली तो पहले हमारे पास क्रिस्पर कैस नाइन टेक्नोलॉजी थी जिसमें हम डीएनए में कर रहे थे, अब हमारे पास न्यू टेक्नोलॉजी आ गई with the name of danger, और इसमें हम क्या कर रहे हैं, आरएनए में एडिटिंग कर रहे हैं। ठीक है, this is, uh, more than enough for the our UPSC. और अगर हम नेक्स्ट की बात करेंगे तो then next news जो है वो हमारी है कॉग्निटिव कंप्यूटर के बारे में। ठीक है, जब हम क्या करें, ये क्या दिखा दे रहा है, it looks like human brain. जब हम क्या करें, जब हम हमारे ब्रेन का क्या है, हमारे ब्रेन को हमको आप कितनी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन दे दो, ठीक है, आप अपनी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन से क्या है, आप आपके सामने कुछ भी परेशानी, ठीक है, भले ही आप कुछ भी परेशान हो जाओ, बट एक टाइम के बाद आप उस परेशानी का कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकाल ही लोगे। ठीक है, ये हमारे क्या है, कैरेक्टरिस्टिक है किसकी, हमारे ब्रेन की। ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, कॉग्निटिव जो कंप्यूटिंग है उसमें जितने भी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है और उन कॉम्प्लेक्स सिचुएशन को क्या कर रहे हैं हम, मशीन लर्निंग के थ्रू, मशीन लर्निंग के थ्रू क्या कर रहे हैं हम, जैसे ही ह्यूमन ब्रेन क्या करता है, कॉम्प्लेक्स सिचुएशन को सोल्व आउट कर देता है, वैसे हम क्या है, कंप्यूटर की हेल्प से, एआई की हेल्प से क्या कर रहे हैं हम, उनको मशीन लर्निंग की मदद से सोल्व करेंगे, and that method is known as cognitive computing. ठीक है, इसमें कुछ, आ, कंपोनेंट्स भी हैं, जैसे एआई हो गया, एआई का यूज होता है, एक्सपर्ट सिस्टम का हो गया, न्यूरल नेटवर्क्स का होगा, machine learning, deep learning. Basically AI के पार्ट्स भी वही ना, आ, machine learning, deep learning and neural network. ठीक है, साथ के साथ हम किसका यूज करेंगे, रोबोटिक्स का यूज करेंगे, फिर ऑब्जेक्ट रिकॉग्निशन का करेंगे, स्पीच रिकॉग्निशन का करेंगे। ये कुछ मेथड है, इन सब का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, we can do the cognitive computing. ठीक है, अब इसका यूज कहां कहां हो सकता है, ठीक है, इसका यूज में बेसिकली हम हेल्थ केयर में इसका यूज कर सकते हैं। ठीक है, जितनी भी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है अगर हम एआई के सामने रखेंगे then they can do with the help of cognitive computing. Health care sector में रख सकते हैं, इंश्योरेंस के फील्ड में रख सकते हैं, फाइनेंस के फील्ड में रख सकते हैं, एंड देन रिटेल के फील्ड में। ठीक है, तो जितने भी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है हम कॉग्निटिव कंप्यूटिंग का यूज करके हम इन सब प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, now move to the next news, thallium. ठीक है, थैलियम एक हमारा है एलिमेंट जिसको बोलते हैं पॉइजनस पॉइजन, और जब हम इसकी बात करेंगे तो इसका जो सिंबल है वो होता है टी आई का, and its atomic number is 81, और इसको पॉइजनस पॉइजन बोला जाता है, यानी जहर देने वालों का जहर। और इसकी जो डिस्कवरी थी वो 1861 में सर विलियम क्रुक ने की थी। ठीक है, अब ये न्यूज में क्यों था?
अभी एक एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट थी जिन्होंने अपने इन लॉज को और अपने हस्बैंड को पॉइजन दे दिया, और ये पॉइजन कौन सा था? थैलियम पॉइजन, ठीक है। और बेसिकली इसको हम क्या भी बोलते हैं? चूहे मारने वाला जहर, ठीक है। इसको थैलियम को हम क्या बोलते हैं? चूहे मारने वाला जहर। और उस साइंटिस्ट ने, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट ने अपने इन लॉज को और उनको जहर देके मार दिया गया, बट उनकी स्टोरी अलग भी थी। आ, कुछ महीने पहले उस एग्रीकल्चर साइंटिस्ट के फादर की डेथ हो गई थी और उसे लगता था कि उसके इन लॉज और उसके हस्बैंड उसको डाउरी के लिए परेशान करते थे, दैट्स वाई उसने क्या किया, वहां पे उसको प्रॉब्लम कर दी, ठीक है। तो अब हम इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। It is also known as rodenticide, यानी किस क्या मारने की दवा, चूहे मारने की दवा बोलते हैं इसको, ठीक है। अब इसका हम बात करते हैं टेस्ट वगैरह की। तो सबसे पहली बात यह है, ये टेस्ट टेस्टलेस होता है, इसका कोई टेस्ट नहीं होता, ओडरलेस होता है, स्मेल भी नहीं आती इसमें। और अगर हम इसका सोल्व की बात करें, कि घुलने की बात करें, तो ये कंप्लीटली डिजोल्व नहीं होता वाटर में, वाटर में डिजोल्व नहीं होगा। बट अगर हम एचसीएल की बात करें, एसिड की, जो एचसीएल है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो उसमें ये क्या कंप्लीटली सोल्व डिजोल्व हो जाता है। अब इसकी हम बात करें कि कहां कहां मिल सकता है, तो ये है बेसिकली कहां पे, अर्थ की क्रस्ट में मिलता है। और जब हम क्या करते हैं, जिंक के और या लीड के, जेडन के या पीबी के, जितने भी ऑक्साइड्स सल्फाइड्स हैं, ठीक है, सल्फर के साथ कंपोनेंट्स हैं, उनको जब हम सिंथेसाइज करेंगे तब क्या मिलेगा हमें, थैलियम कई बार मिल जाता है। और साथ के साथ कहां कहां इसका यूज कर सकते हैं, देन लो टेम्परेचर थर्मामीटर्स में यूज कर सकते हैं, in the place of with mercury, ठीक है। And then we can have electronics में यूज कर सकते हैं, ऑप्टिकल लेंसेज और प्रीसाइज ज्वेलरी मेकिंग में कर सकते हैं। तो थैलियम का बेसिकली याद रखना है, it is also known as rodenticides, चूहे मारने की दवा, ठीक है। And next news is belongs to China. China क्या कर रहा है गाइस? चाइना ने दुनिया का सबसे बड़ा गोस्ट पार्टिकल डिटेक्टर बना लिया है। वो बनाने के लिए तैयार है, पूरा कंप्लीटली उन्होंने कर लिया है। अभी वर्किंग स्टार्ट नहीं हुई है बट हो जाएगी। अब घोस्ट पार्टिकल वो नहीं है कि भूत पकड़ने वाला है, ठीक है, ये घोस्ट वाला अलग चीज है। फिलहाल जो इसका नाम दिया है चाइना ने, पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा दिया है, दैट इज नोन एज ट्राइडेंट। और ये वेस्टर्न पैसिफिक ओशियन में है और इसका जो साइज है दैट इज 7.5 किलोमीटर, uh, क्यूब ऑफ, मतलब जो क्यूब का एरिया है, देन 7.5 स्क्वायर किलोमीटर क्यूब, ठीक है। और इन्होंने साउथ, uh, इसमें बनाया है, वेस्टर्न पैसिफिक में बनाया है और नियर साउथ चाइना सी में मिला है, बनाया है। और अभी इसका यूज करके what they are discovering, they are discovering the neutrinos. और न्यूट्रिनोज जो क्या होते हैं, neutrinos are also known as ghost particle, ठीक है, घोस्ट पार्टिकल्स बोलते हैं न्यूट्रिनोज को। और जो ये बना है, जो इससे पहले एक और था, दैट इज नोन एज Cube, ice cube, ice cube के नाम से हम उसको जानते हैं, ठीक है। किसको? जो इससे पहले जो हमारा घोस्ट पार्टिकल डिटेक्टर था और वो हमारा कहां था? अंटार्कटिका में था, ठीक है। बट उसका जो, अ, वॉल्यूम था या साइज था that is 1 square kilometre cube, but इसका क्या है? 7.5 किलोमीटर क्यूब इसका जो पूरा टोटल है एरिया जो कवर कर रहा है। एंड कहां पे है? वेस्टर्न पैसिफिक में है, साथ के साथ, अ, जो साउथ चाइना सी है वहां पे इन्होंने इसको बनाया है। और अगर हम इससे आगे बात करें कि क्या है बेसिकली, तो ये क्या है? गोस्ट पार्टिकल डिटेक्टर है। अब हम न्यूट्रिनोज की बात करें कि न्यूट्रिनोज क्या है क्या। अगर हम किसकी बात करें, एटम, और एटम के हम सब एटॉमिक पार्टिकल्स में पार्ट में चले जाएं तो हम क्या देखते हैं, उसमें तीन चीजें होती है। पहली चीज होती है इलेक्ट्रॉन, जो क्या आता है नेगेटिव चार्ज। सेकंड चीज होती है प्रोटॉन, जो क्या होता है positive charge, and third is neutrons, जो आर, uh, neutrons दो आर बेसिकली नो चार्ज, जहां पे कुछ भी चार्ज नहीं होता। अब इन न्यूट्रॉन्स के ही छोटे पार्टिकल्स होते हैं न्यूट्रिनोज, ठीक है, न्यूट्रिनोज, जिनकी क्या कर रहे हैं discovery, they are also known as neutrinos are known as ghost particles, ठीक है, गोस्ट, इन्हीं को हम गोस्ट पार्टिकल बोलते हैं। और ये न्यूट्रॉन का न्यूट्रॉन्स है उनका पार्ट होता है न्यूट्रिनोज। और जो न्यूट्रिनोज है, पहले हमें ये लगता था कि न्यूट्रिनोज का ना तो कोई मास होता है ना कोई इनमें चार्ज होता है, बट अभी जब रिसेंट डिस्कवरी जब हो रही है तो हमें एक नई चीज का पता लगा है, जिसके अकॉर्डिंग हमें यह पता लगा है कि जो न्यूट्रिनोज है, जो क्या है न्यूट्रिनोज, इनमें चार्ज तो नहीं होता है, चार्ज तो नहीं होता है, बट इनका समहाउ कुछ थोड़ा बहुत मास जरूर होता है, ठीक है, कुछ इनमें थोड़ा बहुत मास होता है, कंप्लीटली जीरो नहीं होते, ठीक है। और न्यूट्रिनो जो है हमारी गैलेक्सी में सबसे अबंडेंट अमाउंट में जो मटेरियल, जो एलिमेंट हमें मिलता है, जो मिलता है पार्टिकल जो हमें मिलता है, दैट इज न्यूट्रिनोज, ठीक है। बट धरती पे इतने कॉम्प्लिकेटेड हैं, धरती पे मिलते नहीं है, ठीक है। धरती पे क्या है, घोस्ट है, भूत है, कि भूत आपको हर जगह नहीं दिखेंगे, ठीक है। वो अब अलग बात है कि आप अपने यार दोस्तों को भूत बोल रहे हैं, ठीक है, कि भाई मेरा तो या, मेरा दोस्त ही भूत है, that's a different scenario. But अगर बात क्या करें कि ये पूरे गैलेक्सी में क्या है, they are the most abundant particle, but जब हम अर्थ की बात करते हैं तो अर्थ पे बेसिकली नहीं मिलते हैं, ठीक है। और जब मिलते भी हैं तो ये वेरी स्मॉल अमाउंट में मिलते हैं, ठीक है। अब हम न्यूट्रिनोज की बेसिकली बात कर लेते हैं, व्हाट आर द न्यूट्रिनोज, ठीक है। तो अगर मैं क्या करूं, अगर मैं न्यूक्लियर फोर्स की बात करूं, न्यूक्लियर फोर्स इलेक्ट्रॉन्स और न्यूट्रिनोज को एक जैसा ही ट्रीट करता है, ठीक है। ये एक स्टेटमेंट है, ध्यान रखेंगे। जब भी हम क्या करेंगे, न्यूक्लियर फोर्स की बात करेंगे तो उसके लिए दोनों क्या है, सेम है, इलेक्ट्रॉन्स एंड न्यूट्रिनोज सेम है। अब न्यूट्रिनोज को घोस्ट पार्टिकल क्यों बोला जाता है, ठीक है, जैसे कि हमें पता है कि न्यूट्रिनोज क्या होता है, वेरी वीक चार्ज होता है और इनमें ना के बराबर क्या होता है, पूरा मास होता है, और ये इनको डिटेक्ट करना है, देख पाना, it is very difficult scenario, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि आप न्यूट्रिनोज को डिटेक्ट नहीं करते। अब बात यह है, अगर आप डिटेक्ट ही नहीं कर सकते, फिर जो चाइना ने बनाया है ट्राइडेंट के नाम से Ghost Detector का, जो साउथ चाइना सी में, वहां पे कैसे डिटेक्ट कर पाएंगे? जब भी ये गोस्ट पार्टिकल्स डिटेक्ट करते हैं तो दूसरे पार्टिकल्स के साथ ये मोस्टली रिएक्शन नहीं करते या डिटेक्ट नहीं करते। बट इसका मतलब ये नहीं है कि ये कभी नहीं करेंगे। तो ये कहां करते हैं? ये बेसिकली पानी के जो वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके साथ में रिएक्ट करते हैं। और यही रीजन है कि जो ये गोस्ट पार्टिकल का ये बनाया है चाइना ने डिटेक्टर, ये क्या है? अंडर वाटर है, ठीक है। अंडर वाटर इसलिए ही बनाया गया क्योंकि क्या है, ये वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं और रिएक्ट करने में क्या है, तब ये फॉर्म होते हैं न्यूट्रिनोज, ठीक है। ये सब न्यूट्रिनोज के ऊपर न्यूज था। ये कुछ देख लीजिएगा, जैसे कुछ इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनोज भी होते हैं, कुछ माउ न्यूट्रिनोज होते हैं and somehow are the tau neutrinos अगर आप बात करते हैं। बट ठीक है, ये जो थोड़ा सा डीप हो जाएगा। Now let's move to the our next news, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज जो है हमारी वो सिम से रिलेटेड है, ठीक है, सिम से रिलेटेड है। लास्ट वीक हमने सिम स्वैप्स के बारे में पढ़ा था, ठीक है। इस वीक हम, लास्ट वीक हमने सिम स्वैप के बारे में पढ़ा था, इस वीक हम सिम के बारे में पढ़े। सिम आज बेसिकली क्या है, they are the subscriber identity module. The Hindu ने इसको कवर किया था इस न्यूज को। और सिम क्या है, पहले जो हमारे पास सिम आती थी, सिम आती थी, then mini SIMs, micro SIMs, nano SIMs और ई सिम्स। अगर मैं बेसिक बात करूं सिम की, तो सिम में जो पहले सिम आती थी उनमें हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर दोनों होता था। But with respect to the time, जैसे जैसे साइंस ने आगे बढ़ा, जब माइक्रो सिम्स आने लगी तो जो सॉफ्टवेयर है वो कहां होने लगा, मोबाइल फोन के अंदर, और हार्डवेयर का जो डिवाइस वो कहां होने लगा, वो सिम के अंदर। बट नाउ अभी क्या है, अभी नया जो जनरेशन में आने लगा that is known as e SIM. E SIM में क्या है, आपका सॉफ्टवेयर भी और हार्डवेयर। सो हार्डवेयर की तो आपको जरूरत ही नहीं है, आपको क्या है, पूरा का पूरा हार्डवेयर आपने क्या कर दिया, हटा दिया, आपको हार्डवेयर की जरूरत नहीं है। अगर आपको क्या है, अगर आपके पास आईफोन 14 से ऊपर का कोई भी डिवाइस है या फिर आपके पास गूगल 2 है, 3 है या 4 है, तो इनमें क्या लगेगा, इनमें तो एक तो बेसिक सिम डलेगी बड़ी वाली, और जो सेकंड जो सिम डलेगी वो किसके फॉर्म में होगी, that is in the form of e SIM, e SIM के रूप में होगी। और ये ई सिम बेसिकली क्या है, आपकी कोई प्लास्टिक चिप में लगा हुआ है ऐसा नहीं है, ऐसा डिवाइस नहीं है, it is basically a software जिसकी मदद से आप क्या कर पाओगे, कॉल कर पाओगे। अब आपको एमटीपी कराना हो, एमएनपी कराना हो, सॉरी सॉरी वो तो मेडिकल टर्मिनेटेड वो हो जाएगा, सॉरी my bad. अगर आपको एमएनपी कराना हो, मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी कराना हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पहले आपका जो एग्जिस्टिंग यूजर है उनके पास, जो आपके एग्जिस्टिंग आईएसपी है या फिर आप अगर जियो का सिम है तो आप उनको मैसेज भेजोगे, वो आपको एमएनपी कोड दे देंगे। एमएनपी कोड जहां पे आपको नई कंपनी में जहां पे आपको ज्वाइन करना है वहां पे आपको भेजना पड़ेगा। उसके बाद में क्या होगा, सिम आ जाएगा आपके हार्ड पास। बट अगर आपको ई सिम आपके पास, तो क्या करेंगे, आपको जियो में जाना होगा, वहां पे कहना पड़ेगा मेरे क्या है, मेरे फोन में सॉफ्टवेयर डाल दो। वो डायरेक्ट क्या करेंगे, आपके फोन में सॉफ्टवेयर डाल देंगे और आप सब सॉफ्टवेयर की यूज से क्या कर पाओगे, सिम का आपका नेटवर्क का यूज कर पाओगे। तो ई सिम बेसिकली क्या है, उसमें हार्डवेयर जैसा सिम जैसा कोई नहीं होता, इट इज बेसिकली सॉफ्टवेयर जो क्या है आपके फोन के अंदर ऑलरेडी लगा होगा। अब इसके एडवांटेज क्या है? पहला एडवांटेज तो ये है कि it is very economic friendly, plastic का यूज नहीं करेंगे, प्लास्टिक का चिप, ठीक है। एंड सेकंड आपका क्या है, जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली होगा। सेकंड ये है कि आपको बार बार नंबर पोर्टेबिलिटी में आपको है बाहर नहीं जाना पड़ेगा, घर से बाहर, आपके घर पे बैठे बैठे क्या हो जाएगा, आपने सॉफ्टवेयर चेंज कराया, आप जियो से वोडाफोन में, वोडाफोन से जियो में या फिर एयरटेल में, ठीक है। सेकंड जो है, आप जो भी हैकर्स हैं, जो भी सिम स्वैप करने वाले हैं, वो क्या नहीं कर पाएँगे, आपकी डुप्लीकेट सिम नहीं ले पाएँगे, ठीक है। अब डिसएडवांटेज की बात करें, डिसएडवांटेज, इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि अगर आपका किसी ने सिम हैक कर लिया है तो आपका डिवाइस भी हैक हो जाएगा। पहले क्या था, कोई आपका सिम है अलग से हैक करे, फोर डिवाइस अलग से हैक करे, बट अभी ई सिम हो गया तो दोनों के दोनों एक साथ हैक हो जाएंगे। This is the some disadvantage of this SIM, this e SIM, ठीक है। Now move to the next. ये थोड़ा सा कमाल की चीजें हैं गाइस, ठीक है। अभी हमारा जो आ, मेंस हुआ था, मेंस में क्वेश्चन आया था कि बायोडीजल के बारे, उसके बारे में आया था कि लगातार हमारा जो क्या है पेट्रोल की जो फ्यूल की जो एफिशिएंसी वो घट रही है, तो उसमें हमने कुछ एग्जांपल दिए थे, first generation fuel, biofuel, biofuel, diesel fuel और ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। उन सबसे रिलेटेड ये न्यूज है, क्योंकि एक हमें ऐसा क्या मिल गया, एक हमें ऐसा बैक्टीरिया मिल गया है जो पराली, जैसे आप जो क्या करते हो, जो लिग्नोसेलुलोज, जैसे आप करने खेत में आपके गेहूं वगैरह उगा रखे, आपने गेहूं काट लिए और नीचे जो वेस्ट मटेरियल बच जाता है उसको हम लिग्नोसेलुलोज का पार्ट बोलते हैं, ठीक है। या फिर आप पराली वगैरह जो वेस्टेज बच जाता है वो किसका पार्ट है, लिग्नोसेलुलोज का। ये एक ऐसा बैक्टीरिया है जिसका नाम है स्पोरो, स्पोरो एनारोबियम हाइड्रो इन्फॉर्मेनेंस, ठीक है। ये एक बैक्टीरिया है जो लिग्नोसेलुलोज को, जो मैंने बताया आपको मटेरियल, उनको किसमें, डायरेक्ट एथेनॉल में बदल देता है। और ये कहां पे, ये हॉट स्प्रिंग में मिला है, गर्म पानी के चश्मे में हमें मिला है, ठीक है, अरावली में, ठीक है। और ये किस फैमिली का है, it is from the basically family of, इस फैमिली का है। और ये क्या है, ये पॉलीसैचुरेटेड डिजनरेटर्स है। और सबसे बड़ी बात, ये लिग्नोसेलुलोज जो एग्रीकल्चर वेस्ट है, ठीक है, उसको किसमें बदल देगा, उसको एथेनॉल वगैरह में बदल देगा, ठीक है। और क्या कर देगा, डिग्रेड कर देगा, ठीक है, इसको डिग्रेड कर देगा। और डिग्रेड करने से क्या है, आपको पराली जलाने की जो समस्याएं हैं, बाकी सब वो बातें हैं, वो आप नहीं करोगे, ठीक है, आप पराली नहीं जमा, सॉरी गाइस, ये क्या करेगा, ये उनको डिग्रेड कर देगा कि अब जो पराली जलाने की जो समस्या थी वो समस्या आपकी खत्म हो जाएगी, ठीक है।
और जब ये बनाएगा then it will form acetic acid, formaldehyde, ethanol and hydrogen gas is released. तो बेसिकली it will degrade. And ये क्या है, सबसे बड़ी बात है, they are found in the hot water springs, गर्म पानी में मिलता है, ठीक है। एंड जो गर्म पानी का टेम्परेचर 42 45 डिग्री सेल्सियस का, ठीक है। ये नई डिस्कवरी अभी हुई है। Next news is related to the Meteor missile. देखो अब इसकी सबसे बड़ी खासियत क्या है, जो मीटियोर मिसाइल्स है, हमारा जो एयरफोर्स है, हमारा एयरफोर्स ने यूके के साथ क्या किया है, एक लिंकअप किया है, किसके लिए, मीटियोर मिसाइल्स की परचेज के लिए। अब मिसाइल्स दो तरह की होती है, एक मिसाइल्स वो होती है जो आपकी विजुअल रेंज में काम करती है, जहाँ तक आपको दिखाई देगा वहाँ तक अटैक करेंगे। They are known as B V rams, यानी विजुअल रेंज जो है एयर टू एयर मिसाइल है वहाँ तक काम करेंगे। कुछ ऐसे होते हैं जो आपकी बियॉन्ड विजुअल रेंज, जहाँ तक आप देख पा रहे हो उस रेंज से भी आगे के, आ, टारगेट्स को हिट करेंगे। These are known as beyond visual range, ठीक है। ये क्या है, ये बीवीआर है, ठीक है, बियॉन्ड विजुअल रेंज, ठीक है। बट इनके साथ क्या है, they are air to air, air to air missile system. तो नेक्स्ट जनरेशन है, यूके की है, ठीक है। और इंडियन एयरफोर्स क्या है, इनको खरीदना चाह रहा है। और बट किन किन कंट्रीज के पास है, यूके के पास है, Germany, Italy, Spain, France and Sweden के पास ये जो मीटियोर मिसाइल है ये ऑलरेडी अवेलेबल है। और हमारी जो एयरफोर्स है वो इनको खरीदने की बात कर रही है। साथ के साथ अगर हम इसकी बात करें तो इसकी जो स्पीड है वो क्या है, 4 मैक से ज्यादा है, ठीक है। और 200 किलोग्राम, अ, किलोमीटर तक की ये इसकी रेंज है। साथ में क्या है, ये ब्लास्ट फ्रेगमेंट्स भी ले जा सकती है अपने वारहेड में। क्या कर सकती है ये, क्या it can carry blast fragments in their warhead, ठीक है। बाकी जब ये कंप्लीट न्यूज में जब हम इसको परचेज कर लेंगे then will study it will again, ठीक है, दोबारा से इसको पढ़ेंगे। सेकंड, अब तक आप सबने स्टार्टअप जो देखे थे वो बेसिकली नॉर्मल स्टार्टअप थे, बट स्पेस स्टार्टअप्स को भी बढ़ावा मिल रहा है। और स्पेस, और जो हमारी जो एजेंसी है कौन सी, NSIL, that is New Space India Limited, it will work for the startups, ठीक है, इंकरेज फॉर द स्टार्टअप, स्टार्टअप के लिए करता है। तो ये क्या है, विक्रम 1 रॉकेट, ये नया रॉकेट है जो 2024 में लॉन्च होगा। और विक्रम ये है, ये स्काई रूट स्टार्टअप कंपनी है, इसने बनाया है। साथ के साथ इन्होंने विक्रम एस नाम से एक रॉकेट था जो पिछले साल लॉन्च किया था। अब इनकी खासियत क्या है, अब विक्रम नाम है, Vikram 1 and Vikram S, they are directly dedicated to the Vikram Sarabhai, ठीक है। ये विक्रम 1 होगा, दिस इज, अब ये विक्रम 2 एंड 3 नहीं बने हैं बट ऐसे दिखाई देंगे, ठीक है। मल्टी स्टेज है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेज है, मल्टी स्टेज है, बट इनकी सबसे बड़ी खासियत क्या है, ये 300 किलोग्राम तक ले जा सकते हैं। But the most important specification of these kinds of launching vehicles is that They can assemble on demand within 24 hour. अगर आपने ऑन डिमांड की है इनकी बनाने के लिए तो किसी भी साइट पे जाके इनको 24 घंटे के अंदर अंदर बनाया जा सकता है। और अगर मैं फ्यूल की बात करूं तो बेसिकली इनमें सॉलिड फ्यूल होता है। जहां पे हमारे पीएसएलवी और जीएसएलवी में कैसा होता है, solid and liquid fuel both होते हैं, यहां पे कैसा फ्यूल है, बेसिकली सॉलिड फ्यूल, ठीक है। ये हमारे Nancy Grace Roman Telescope के बारे में है, Space Telescope के बारे में। ये क्या है, ये अब तक का सबसे डीपेस्ट देखने वाला जो डीपेस्ट व्यू है बेसिकली नासा का है। और अब तक जो हमने सबसे जो हार्ट देखा अपनी गैलेक्सी का, किसका, मिल्की वे गैलेक्सी का, जो डीपेस्ट हार्ट देखा, जो भी डीपेस्ट जितनी फोटो देखी है, किसके थ्रू देखी है, Nancy Grace Roman Telescope की मदद से, ठीक है। और इसमें भी क्या कर सकते हैं, इसके मूल ऑब्जेक्टिव क्या है, हम स्टार्स को सर्च करेंगे, प्लैनेट्स को सर्च करेंगे, दूर वाले स्टार्स को करेंगे, सोलर सिस्टम्स को, और बहुत चीजों को, ठीक है। बेसिकली इसमें समझने लायक गाइस कुछ भी नहीं है, ठीक है। If you want to take the notes please take the screenshot, ठीक है, आपके लिए सब काम आएंगे, ठीक है। और जो हमारा अभी जो है एक्चुअली, जो अभी हमारा क्या है, जो हबल टेलीस्कोप है, उससे ये तकरीबन 100 गुना, 100 टाइम्स ज्यादा पावरफुल है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। और क्या है, नासा का है, ठीक है, हबल टेलीस्कोप से one thousand, uh, one hundred times ज्यादा पावरफुल है। ये इंटरेस्टिंग बीटलग्यूज स्टार के बारे में इंटरेस्टिंग न्यूज है। जब हम सोचते हैं, जब हम बेसिकली स्टार्स की बात करते हैं, स्टार will form in, कहां पे फॉर्म होते हैं, नेबुला में। Nebula is just the nursery of the star. यहाँ पे नेबुला फॉर्म होगा, यहाँ पे मोर एक स्टार है, और जब मैं इस तरफ की बात करूंगा then there will be the black hole, कि इस तरफ जाके क्या बन जाएगा, ब्लैक होल बन जाएगा। तो हमने एक फिनोमेना देखा है। अगर हम क्लासिफिकेशन ऑफ स्टार्स की बात करेंगे, there are two different classification. First is Howard classification, उसमें हम टेम्परेचर के आधार पे, अ, क्लासिफिकेशन करते हैं इनका स्टार्स का, and one is, uh, Morgan Keenan classification, M K classification, उसमें हम ब्राइटनेस के आधार पे करते हैं। तो हमने एक फिनोमेना देखा स्टार में, हमने फिनोमेना ये देखा है कि जब भी स्टार डिम होना स्टार्ट कर देता है, कि मतलब उसकी चमक जब भी कम होना स्टार्ट होती है, तो स्टार क्या करता है, स्टार डेड होना स्टार्ट कर देता है, मतलब मरना स्टार्ट करता है, क्या होगा, उसकी एंड लाइफ होगी। तो हमने बीटलग्यूज स्टार में सबसे पहले जनवरी 2009 में ये देखा कि इसकी जो ब्राइटनेस है वो कम हो रही है, वो कम हो रही है, ठीक है, जनवरी में भी। बट, बट सडनली क्या हुआ, अभी सडनली हमने एक चीज नोटिस की, और वो चीज नोटिस ये की कि ये स्टार दोबारा से क्या हो गया है, दोबारा से ब्राइट हो गया, दोबारा से ज्यादा ब्राइट हो गया। बट जो बेसिक सिचुएशन थी वो क्या थी, बेसिक सिचुएशन ये थी कि स्टार जब ब्राइट उसकी डिम होने लगा तो लास्ट तक वो डिम होता रहेगा। But this is the exception. ये क्या है, एक्सेप्शन है कि ये अपनी मर्जी से क्या कर सकता है, ब्राइटनेस को कम ज्यादा कर सकता है। बाकी स्टार्स क्या है, अगर उनकी डिम होने लगी तो क्या होगा, एंड ऑफ द स्टार होगा, सुपरनोवा होगा, एक्सप्लोजन होगा, और मे बी अगर size 3 times of the mass of the sun है स्टार का, तो then it will convert into the black hole, ठीक है। बट इसमें डिफरेंट मैकेनिज्म हुआ है, ये दोबारा से क्या हो गया, दोबारा से जलने लगा है तेज।
सैटेलाइट कम्युनिकेशन सिस्टम, हम क्या करें, सैटेलाइट से इंटरनेट प्रोवाइड करने लग जाए, ठीक है। बेसिकली कुछ नहीं है। जियो वालों ने क्या किया, जियो वालों ने कहा कि हमने क्या कर लिया है, सक्सेसफुली डेमोन्स्ट्रेट कर लिया, ठीक है। इसमें से इससे पहले ये टेक्नोलॉजी कौन प्रोवाइड कर रहा है, स्टारलिंक। स्टारलिंक कौन सी प्रोडक्ट प्रोवाइड कर रहा है, सैटेलाइट इंटरनेट टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहा है। अभी क्या है, सैटेलाइट बेस्ड इंटरनेट कौन प्रोवाइड करेगा, ये करेंगे। डायरेक्ट सैटेलाइट से आपके घर पे जो राउटर वगैरह जो लगेंगे वहां पे जियो प्रोवाइड करेगा, क्योंकि उसने इसने टेक्नोलॉजी को डेमोन्स्ट्रेट कर लिया। बट इंडिया में स्टारलिंक कौन क्यों काम नहीं करता, द मेन रीजन यही है कि जो हमारी जो स्पेस इंटरनेट पॉलिसी आई थी 2020, उसके अंडर में जो स्पेस एसेट ऑथराइजेशन का जो सर्टिफिकेट था वो सिर्फ इंडिया की कंपनीज को मिल सकता था, और स्टारलिंक का है बाहर की कंपनी है। तो इस, इसी वजह से, इसी पॉलिसी की वजह से क्या है, स्टारलिंक इंडिया में वर्क नहीं करती, ठीक है। तो बेसिकली कुछ नहीं है, सैटेलाइट इंटरनेट जो है वो सिमिलरली क्या है, जैसे सैटेलाइट टीवी के जैसे काम करता है, डीटीएच के तरह काम करता है, ठीक है। ये चाइनीज स्पेस स्टेशन के रिलेटेड न्यूज है, तुआंगोंग स्पेस स्टेशन, ठीक है, this is the Chinese space station. ये जो चाइनीज लैंग्वेज में दिया गया है that is known as Tiangong and it is known as Hindi में हेवनली प्लेस, यानी कोई हेवन जैसा प्लेस है। अब इसमें तीन कंपोनेंट है, ये कहां पे लियो में है और 2028 तक वर्क करेगा। तीन मॉड्यूल है, जो तीन मॉड्यूल है उसमें तुआनवे वन है जो अप्रैल ट्वेंटी वन में था, आप देख लीजिएगा। अगर हम किसकी बात करें, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की, ठीक है, ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के ही सबऑर्डिनेट है, मतलब उसके जैसा ही है। अब चाइना ने क्यों बनाया, क्या चाइना को मतलब अपनी हवाबाजी करनी थी इस वजह से उन्होंने अलग से स्पेस स्टेशन बना लिया? नहीं, इसके पीछे भी एक स्टोरी है। <coughs> सॉरी, ठीक है। तो चाइना को क्या था, चाइना को जो स्पेस प्रोग्राम था किसका, नासा का, ठीक है, नासा, नासा का स्पेस प्रोग्राम था, उससे बाहर निकाल दिया गया था। बिकॉज जो यूएस की सीनेट है, जो यूएस की कांग्रेस है, उसने क्या किया था, उसने एक कानून पास किया था, क्योंकि जो चाइनीज स्पेस स्टेशन, जो चाइनीज वो है स्पेस एजेंसी है, उसका पीएलए जो इनकी है public, PLA people liberation army, जो इनकी आर्मी है चाइना वालों के साथ में, इसके साथ इनके कॉन्टेक्ट थे, और इनके इन्होंने कुछ ऐसा दिया कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे हम क्या है, पीएलए को अच्छी आर्मी नहीं मानते, और जो इनका स्पेस है क्या है, Chinese national space agency administration, इनका आपस में लिंक था, इन्हीं वजह से इन्होंने क्या किया, जो चाइनीज, चाइनीज लोगों को क्या करा, चाइनीज जो आईएनएस थी उसको बाहर निकाल दिया स्पेस प्रोग्राम से, ठीक है, 2011 में। अब चाइनीज वालों को क्या था, चाइनीज वालों को अपना फिर अलग से स्पेस स्टेशन बनाना पड़ा, इसी रीजन से उन्होंने क्या किया, इसी रीजन से उन्होंने अपना अलग से बना लिया। और जो ये एग्रीमेंट या जो बिल पास हुआ था दैट इज कहां पे, जो यूएसए में हुआ था, जिसकी वजह से किसको, चाइना को बाहर निकाल दिया गया था, that agreement is known as wolf agreement. किसका, कौन से साल में था, 2011 में। और अगर हम बेसिकली बात करें तो कितने लोग इसमें रह सकते हैं, तो ये तीन लोगों को स्टेबल, आ, तीन लोगों को क्या कर सकता है, तीन लोगों को क्रू के तीन मॉडल को एक, मतलब तीन लोगों को एक साथ ये एक टाइम पे रख सकता है। बट जब भी क्या हुआ, क्रू एक्सचेंज होते हैं तो उस टाइम पे छह लोगों को क्या कर सकता है, अपने वहां पे रख सकता है, क्योंकि तीन लोग आएंगे, तीन लोग वापस जाएंगे, ठीक है। तो छह लोगों की कैपेसिटी है। अगर हम बात करेंगे कितने मॉड्यूल हैं तो तीन मॉड्यूल हैं। और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की बात करें तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में सोलह मॉड्यूल है, सिक्सटीन मॉड्यूल, ठीक है। Next story is about Neander Neanderthals, ठीक है। ये कुछ थे, जैसे हम क्या, we are the Homo sapiens and Neanderthals. अब तक हमने क्या माना था, जो निएंडरथल है, जितने भी जो निएंडरथल है वो बेसिकली उनका और ह्यूमन का कोई भी लिंक नहीं था, ऐसा माना जा रहा था। बट हम ये मान के अभी जो नई डिस्कवरी हुई, नई फॉसिल्स मिले, उनकी वजह से हमें ये लगता है कि जो निएंडरथल है उनमें जो है और ह्यूमंस में कॉन्टेक्ट था, उनके डीएनए में कहीं ना कहीं क्या है, कहीं ना कहीं ह्यूमंस है, ठीक है। और ऐसा माना जाता है कि जो एशिया और यूरोप में निएंडरथल थे वो चालीस, ओ, चार लाख साल पहले रह रहे थे, ठीक है। बट अभी क्या है, और इंसानों का और इनके लिनेज के साथ इनके लिंक कहाँ मिला है, पुराना पांच हजार साल पुराना। अब निएंडरथल की बात कर ले तो ये हमारा जो मॉडर्न, मॉडर्न मैन है ये है होमोसेपियन। अगर हम हाइट की बात करेंगे तो निएंडरथल की हाइट कम होती थी, ठीक है, बट उनकी बॉडी ज्यादा स्ट्रोंग होती थी ना, जो उनकी नोज होती थी वो ज्यादा चपटी होती थी, बिकॉज क्या रहना होता था उन्हें, उन्हें, अम, ठंडे इलाकों में रहना होता था। ठंडे इलाकों में रहने की वजह से उनकी नाक थोड़ी ज्यादा चपटी होती थी, और जो उनकी बॉडी फिजिक है और जो बॉडी स्ट्रेंथ है वो आज के मॉडर्न मैन या मॉडर्न होमोसेपियन से ज्यादा स्ट्रोंग होते थे, ठीक है। थिक बॉडी होती थी ज्यादा और स्ट्रोंग होते थे, एंड फ्लेक्सिबिलिटी ज्यादा होती थी, और वो ज्यादा किसको, आ, मौसम को ज्यादा, ठंडे मौसम को ज्यादा झेल पाते थे as compare to the Homo sapiens, ठीक है। ये कुछ इनके फीचर्स थे। और हमें क्या है, हमें अभी ये पता लग गया कि निएंडरथल जो एक्चुअल में थे क्या थे, हमारे रिलेटिव्स ही थे, ठीक है। निसार प्रोजेक्ट है, निसार प्रोजेक्ट जब अभी लॉन्च होएगा तब हम इसके बारे में ज्यादा पढ़ेंगे, बट अभी जो बेसिकली है क्या है, ये एक तरह का क्या है, observatory, NASA ISRO synthetic aperture radar. ये लियो में क्या है, एक ऑब्जर्वेटरी है, लो अर्थ ऑर्बिट में क्या है, एक ऑब्जर्वेटरी है। और इसमें ये पूरी दुनिया का पहला ऐसा रडार सिस्टम है, ऐसा क्या है, रडार सिस्टम है जिसमें क्या है, एल बैंड और एस बैंड दोनों का यूज हो रहा है। इससे पहले सिर्फ क्या था, सिंगल बैंड का यूज हो रहा था। और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, जितने भी अर्थ के एटमॉस्फेयर में चेंजेस हो रहे हैं उनके बारे में करना, सरफेस पे जो आइस पिघल रही है उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेना, बायोमास की इंफॉर्मेशन, नेचुरल हजार्ड्स के बारे में, एंड ग्राउंड वाटर का लेवल का चेक करना। And also it also work for the rise की रीजन फाइंड आउट करेगा कि सी लेवल क्यों इंक्रीज हो रहा है, उसके डिफरेंट डिफरेंट रीजन, ठीक है।
प्रोजेक्ट किसका है? नासा का है, इसरो का, बट अभी ये लॉन्च नहीं हुआ है, लॉन्च आगे हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम इसकी बात करें कि कौन सा कौन सा प्रोवाइड कर रहा है, तो नासा क्या कर रहा है? नासा एल बैंड प्रोवाइड कर रहा है, इसरो एस बैंड प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। और इसके साथ साथ नासा किसको प्रोवाइड कर रहा है? जीपीएस की and high capacity solid state recorder वगैरह प्रोवाइड कर रहा है। और इसको लॉन्च कौन करेगा? लॉन्च करेगा ना इसरो, ठीक है। इसरो किसकी मदद से? जीएसएलवी मार्क थ्री की हेल्प से, ठीक है। जब इसकी लॉन्चिंग हो जाएगी then we will study it further. Now move to the next news. Ejecta halo. Guys ये कुछ भी नहीं है इजेक्टा हेलो। इजेक्टा हेलो बेसिकली एक मून पे एक ऐसी जगह है, जब हमारा क्या हुआ, जब हमारे मून ने सॉफ्ट लैंडिंग की, तो सॉफ्ट लैंडिंग करने की वजह से कुछ धूल मिट्टी के कण उड़ के साइड में चले गए और वहां पे गड्ढा बन गया, गड्ढे के जैसा सरफेस बन गया, ठीक है। अगर आप सिंपल सी बात, अगर आप कुछ रखो भी गया ऐसे फोर्सफुली तो क्या साइड से मिट्टी उड़ के साइड में फैल जाएगी। और जो ऐसा होल टाइप में जो गड्ढा टाइप में जो बना है, दैट गड्ढा इज नोन एज इजेक्टा हेलो, ठीक है, इजेक्टा हेलो। और ये किसने बताया? इसरो ने बताया कि जब हमने क्या की, चंद्रयान थ्री की सॉफ्ट लैंडिंग की, तो उस टाइम पे यहाँ पे एक ऐसा कुछ गड्ढा बन गया, ठीक है, कुछ मिट्टी उड़ के चलेगी, मून, मून की मिट्टी कुछ उड़ के चलेगी, and that is known as ejecta halo, ठीक है। Now move to the next, अभी ये स्विम प्रोजेक्ट, ठीक है। देखो ये इतना ज्यादा नहीं कुछ है इंपॉर्टेंट टाइप का, बट फिर भी मैंने इंक्लूड कर लिया है। ये एक प्रोजेक्ट है जिसमें है sub surface water ice mapping project, that is known as SWIM project. ये प्रोजेक्ट बेसिकली मार्स का प्रोजेक्ट है, जहां पे हम मार्स पे क्या खोजना चाह रहे हैं, मार्स पे हम आइस और वाटर की खोज करना चाह रहे हैं। और ये किसका है? नासा का प्लान है। और नासा इसमें क्या करना चाह रहा है? नासा के जितने भी आज तक जैसे जितने भी प्रोजेक्ट हुए हैं मार्स को लेके, चाहे वो, अ, इंजीनियरिटी हो या फिर प्रिजर्वेशन प्रोजेक्ट हो जो ट्वेंटी ट्वेंटी का था इनका मिशन हो, ठीक है, सारे के सारे मिशन में क्या है, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने उसका डेटा यूज किया है। और उस डेटा का यूज करके इन्होंने क्या बनाया है, एक मैप बनाया है, जिससे आप क्या है इस बात का पता लगा सको, इस बात की पॉसिबिलिटी लगा सको कि मार्स के किस किस सरफेस पे कहां कहां क्या है, पानी या आइस की पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो अगर कोई स्टेटमेंट याद रखना है तो स्विम के लिए इतना सा याद रखना है कि नासा का प्रोजेक्ट है जो दो हज़ार सत्रह से काम कर रहा, दो हज़ार सत्रह में स्टार्ट हुआ था, और ये सारे क्या है मार्स के ऊपर जितने भी क्या है वाटर और आइस की खोज के बारे में जहां जहां पे पॉसिबिलिटी है इन दोनों चीजों के मिलने की, उन इनका मैप को ड्रॉ कर रहा है, ठीक है। आई ई डी ठीक है, जो आपने बॉम्ब देखे होंगे ऐसे, अरे मूवीज में सब लोग ऐसे फोन देखते होंगे कि आपने फोन मिलाया, जैसे फोन की घंटी गई बढ़ गया, फटक फट गया, ठीक है। अभी ऐसा ऐसा क्या हुआ है, जो एक ब्लास्ट हुआ था थोड़े दिन पहले क्रिश्चियन चर्च में कोची में, ठीक है, उसी में क्या यूज किया गया था, उसी में आईईडी यूज किया गया था, इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस का यूज किया गया था, ऐसा बोला जाता है, ठीक है। तो जब भी एक्चुअल उसमें, जब आप एक्चुअल बॉम्ब की बजाय उसमें क्या कर दो, अलग-अलग चीजें ऐड कर दो, ठीक है। अलग-अलग चीजों में क्या हो सकता है, जैसे आप क्या कर सकते हो, मेट ग्लास यूज करो, ठीक है, कांच का यूज कर लो, मतलब जो ग्लास के टूटे टुकड़े हुए नेल कीले यूज कर दो, या फिर मेटल के फ्रेगमेंट्स यूज कर दो। इनसे क्या होगा कि वो तो फटेगा और फटने के बाद वो इंटेंसिटी से कील जाके दूसरे लोगों को भी लगेंगी, ठीक है, और वो ज्यादा डिस्ट्रॉय करेंगी। तो इस तरह के कंपोनेंट्स जो एक्चुअल बम है, बट इनके साथ में क्या कर दिया हमने, इनको इंप्रोवाइज कर दिया, इनमें और चीजें एड ऑन कर दी, तो इनको ऐसे डिवाइस को हम क्या करते हैं, आईईडी। अब आईईडी में क्या क्या हो सकते हैं, हम यूज कर सकते हैं fertilisers, gun powder, hydrogen peroxide, ठीक है, ये चीजें हम जो यूज कर सकते हैं, और क्या है इसके ब्लास्ट हो जाए, ठीक है। लास्ट न्यूज गाइस अपनी, and that news is related to the Karnataka forest department, HAWK, hostile activity watch kernel system, that is HAWK system. ये कर्नाटका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने निकाला है, किसके साथ मिलके, wild life trust of India के साथ मिला के इन्होंने एक प्रोजेक्ट चलाया है, जिसमें आप क्या है, wild life crime, wild life criminal और वाइल्ड लाइफ मॉर्बिडिटी, यानी जो वाइल्ड लाइफ में मर रहे हैं उन सब के बारे में क्या कर सकते हो, रिलेटेड चीजें कर सकते हो, ठीक है। और ये क्या है, ये एक सिस्टम है। क्या ये पहला ऐसा सिस्टम है? नहीं। द क्वेश्चन इज, इससे पहले इसका ही सेम डिटो वर्जन केरला में इंप्लीमेंट हो चुका है 2019 में, ठीक है। ये कहां हुआ फिलहाल? कर्नाटका में। कौन कौन बॉडीज हैं? Wild, uh, Karnataka forest department and the wild life trust of India. और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि ये cloud based information management system है, और जिसमें आपने क्या कर दिया, सबकी इंफॉर्मेशन को आपस में इंटरलिंक कर दिया है, ठीक है। और इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि आप इस सिस्टम को मोबाइल में भी यूज कर सकते हो और डेस्कटॉप में भी यूज कर सकते हो। तो ये क्या है, आप जो फॉरेस्ट रेंजर हैं उनको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। And I hope so guys you like the session, ठीक है। Thank you so much. अगले वीक हम फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thank you so much.